हेलो स्टूडेंट, बेटा आज हम नव भारती हिंदी पाठमाला लेसन नंबर 13 स्वामी की दादी शिक्षा पर कहानी रीड करेंगे। ओके।
स्वामी की दादी, शिक्षाप्रद कहानी। बैठक और भोजन कक्ष के बीच कम हवादार अंधेरे गलियारे की बंद सी कोठरी में स्वामीनाथन की दादी अपने सारे सामान के साथ रहती थी। उनका सामान था पाँच दरियाँ, तीन चादरें, पाँच तकियों वाला भारी भरकम बिस्तर, पटसन के रेशे का बना एक वर्गाकार बक्सा और लकड़ी का एक छोटा बक्सा जिसमें तांबे के सिक्के, इलायची, लौंग और सुपारी पड़े रहते थे। रात के भोजन के बाद स्वामीनाथन दादी के पास उनकी गोद में सिर रखे लौंग, इलायची की गंध भरे वातावरण में अपने को बहुत प्रसन्न और सुरक्षित महसूस कर रहा था। बड़ी प्रसन्नता से भरकर वह बोला, ओह दादी, आप नहीं जानती राजम कितनी ऊँची चीज है। उसने दादी को राजम और मणि की पहले दुश्मनी और फिर दोस्ती की कहानी कह सुनाई। आपको पता है, उसके पास सचमुच की पुलिस की वर्दी है, स्वामीनाथन बोला। सच? उसे पुलिस की वर्दी क्यों चाहिए? दादी ने पूछा। उसके पिताजी पुलिस अधीक्षक हैं, वे यहाँ की पुलिस के सबसे बड़े अफसर हैं। दादी काफी प्रभावित हुई। उनका सच में काफी बड़ा दफ्तर होगा, उन्होंने कहा। फिर उन्होंने उन दिनों की कहानी सुनानी शुरू की जब स्वामीनाथन के दादाजी रौबदार सब मजिस्ट्रेट थे, जिनके दफ्तर में पुलिस वाले कांपते हुए खड़े रहते थे। उनसे डरकर खूंखार से खूंखार डाकू तक भाग खड़े होते थे। स्वामीनाथन अधीर होकर उनकी कहानी खत्म होने का इंतजार करने लगा, लेकिन दादी बोलती ही गई, इधर उधर भटकती हुई और अलग-अलग समय पर घटी घटनाओं को गड़गड़ करती हुई। बस काफी है दादी, उसने रूखे स्वर में कहा। मैं आपको राजम के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। जानती हो उसे गणित में कितने नंबर मिलते हैं? सारे नंबर मिलते होंगे, है ना? दादी ने पूछा। अरे नहीं, उसे सौ में से नब्बे नंबर मिलते हैं। चलो अच्छा है, लेकिन तुम्हें भी मेहनत करके उसकी तरह नंबर लेने चाहिए। तुम्हें पता है, तुम्हारे दादाजी कभी-कभी ऐसे उत्तर लिखते थे कि परीक्षकों को भी चकित कर देते थे। किसी सवाल का जवाब देने में वे दूसरों के मुकाबले दसवां हिस्सा वक्त लेते थे और फिर उनके जवाब इतने शानदार होते थे कि कभी-कभी उनके अध्यापक उन्हें 200 नंबर तक देते थे। जब उन्होंने एमए किया तो उन्हें इतना बड़ा मेडल मिला था। मैं कई सालों तक उसे गले में पहनती रही। पता नहीं मैंने कब उसे उतारा। हाँ, जब तुम्हारी बुआ पैदा हुई। नहीं, तुम्हारी बुआ नहीं, तुम्हारे पिता। आ, याद आया, मैंने पहले ठीक कहा था, तुम्हारी बुआ ही पैदा हुई थी। पता है वह मेडल अब कहाँ है? मैंने वह तुम्हारी बुआ को दिया और उस मूर्ख ने उसे गलवाकर चार चूड़ियां बनवा ली, और वह भी इतनी मामूली सी चूड़ियां कि मैं हमेशा कहती रही हूँ कि हमारे परिवार में उस जैसा महामूर्ख कोई नहीं। और अब बस कीजिए दादी, आप बेकार की पुरानी कहानियां सुनाती रहती हैं। क्या आप राजम के बारे में नहीं सुनना चाहती? हाँ हाँ हाँ, बोलो। दादी, जब राजम छोटा सा लड़का था
बेटा मैं आपको इसका सारांश बता रही हूँ। प्रस्तुत पाठ में एक लड़के स्वामीनाथन के अपनी दादी के साथ रिश्ते को दर्शाया गया है। रात के भोजन के बाद स्वामीनाथन अपनी दादी की गोद में बड़े प्यार से लेटकर कहानियां सुनता है और सुनाता था। उसने बताया कि दोस्त राजम के पास पुलिस की वर्दी है क्योंकि उसके पिता पुलिस अध्यक्ष थे। दादी उसकी बात से काफ़ी प्रभावित हुई और उन्होंने स्वामीनाथन के दादाजी की कहानी सुनानी आरंभ की। जब वे सब मजिस्ट्रेट थे, कहानी सुनाते सुनाते दादी बीच में दूसरी कहानी ले आई तो स्वामी ने कहा, मैं आपको राजम के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। उसने बताया कि राजम को सौ में से नब्बे अंक मिलते हैं। दादी ने कहा, अच्छा है, तुम्हें भी मेहनत करके उसकी तरह अंक लेने चाहिए। संदेश है, हमें बड़े बुजुर्गों के साथ थोड़ा समय बिताकर उनका अकेलापन दूर करना चाहिए। यह बेटा इसका सारांश।
तो उसने शेर को मात दे दी थी। सच, बड़ा बहादुर लड़का है। आप यह बात मुझे खुश करने के लिए कह रही हैं, आपको यकीन नहीं हुआ होगा। स्वामीनाथन ने बड़े उत्साह से कहानी शुरू की। राजम के पिताजी एक जंगल में डेरा डाले हुए थे। राजम उनके साथ था। अचानक दो शेर उन पर झपटे और एक ने पीछे से हमला करके उसके पिताजी को गिरा दिया। दूसरे ने राजम का पीछा किया। राजम एक झाड़ी के पीछे छिप गया और वहीं से बड़ा सा पत्थर फेंककर शेर को धराशाही कर डाला। दादी, दादी, क्या आप सो गई? उसने कहानी खत्म होने पर पूछा। नहीं बेटा, सुन रही हूँ। अच्छा बताइए, कितने शेर आए थे? दो शेर राजम पर झपटे थे, दादी ने जवाब दिया। स्वामीनाथन दादी के गलत जवाब से चिढ़ गया। मैं आपको इतनी जरूरी बातें बता रहा हूँ और आप नींद में न जाने क्या क्या उल जलूल कल्पना किए जा रही हैं। अब मैं आपको कुछ नहीं बताऊंगा। मैं जानता हूँ आप क्यों ऐसा कर रही हैं। आप राजम को पसंद नहीं करती। नहीं नहीं, वह तो बहुत प्यारा लड़का है, दादी ने बड़े विश्वास से कहा, जबकि उन्होंने राजम को देखा तक नहीं था। स्वामीनाथन खुश हो गया। दूसरे ही क्षण उसके मन में एक नया संदेह पैदा हुआ। दादी, शायद आपको शेर की कहानी पर विश्वास नहीं हो रहा। मैं एक एक शब्द पर विश्वास करती हूँ, दादी ने स्वर में मिठास भरकर कहा। स्वामीनाथन को इससे खुशी हुई, लेकिन उसने चेतावनी के तौर पर जोड़ा, जो भी उसे झूठ कहेगा वह उसे छोड़ेगा नहीं। दादी ने इसका समर्थन किया और राजा हरिश्चंद्र की कहानी सुनाने की बात कही, जिसने वचन का पालन करने के लिए सिंहासन, पत्नी और बच्चे को खो दिया और अंत में उसे सब कुछ वापस मिल गया। उन्होंने कहानी आधी ही सुनाई थी कि स्वामीनाथन खर्राटे लेने लगा। दादी भी रुक रुक कर बोलने लगी, फिर वे भी सो गई। संदेश, हम बड़े बुजुर्गों के साथ थोड़ा समय बिताकर उनका अकेलापन दूर कर सकते हैं।
अब मैं आपको करवा रही हूँ दिए गए प्रश्नों के उत्तर कुछ शब्दों में लिखिए। क्या है इसमें हमारा स्वामी अपने किस दोस्त की कहानी दादी को सुनाता है? राजम की। ख हमारा स्वामी के दादाजी क्या थे? सब मजिस्ट्रेट। ग है इसमें स्वामी के अनुसार राजम ने जंगल में किसे हराया था? शेर को। बेटा मैं आपको करवा रही हूँ इस लेसन के दीर्घ प्रश्न उत्तर यानी कि लिखित। प्रश्न नंबर वन है, स्वामीनाथन की दादी के पास क्या क्या सामान था? इसका उत्तर है स्वामीनाथन की दादी का सामान था पांच दरिया, तीन चादरें, पांच तकियों वाला भारी भरकम बिस्तर, पटसन के रेशे का बना एक वर्गाकार बक्सा और लकड़ी का एक छोटा बक्सा जिसमें तांबे के सिक्के, इलायची, लौंग और सुपारी पड़े रहते थे। प्रश्न नंबर टू है हमारा, दादी ने दादाजी के बारे में स्वामी को क्या क्या बताया? इसका उत्तर है दादी ने बताया कि स्वामी के दादाजी रोबदार सब मजिस्ट्रेट थे, जिनके दफ्तर में पुलिस वाले कांपते हुए खड़े रहते थे। उनसे डरकर खूंखार से खूंखार डाकू तक भाग खड़े होते थे। उसके बाद दादी ने स्वामी को वह बात बताई जब उसके दादाजी को अम्मे में अच्छे नंबर प्राप्त किए थे।
प्रश्न नंबर थ्री हमारा, दादी ने स्वामीनाथन की बुआ को महामूर्ख क्यों कहा? इसका उत्तर है, दादी ने बुआ को महामूर्ख इसलिए बताया क्योंकि उसकी बुआ ने दादाजी को मिले मेडल को गलवा कर मामूली सी चूड़ियाँ बनवा ली थी। प्रश्न नंबर फोर, दादी ने राजा हरिश्चंद्र के बारे में क्या बताया? इसका उत्तर दादी ने बताया कि राजा हरिश्चंद्र ने अपने वचन का पालन करने के लिए सिंहासन, पत्नी और बच्चे को खो दिया था और अंत में सब कुछ उन्हें वापस मिल गया था। यह।